सभी को नमस्कार दोस्तों, आज हम इंटरनल सिक्योरिटी में लेसन नंबर फाइव पढ़ने वाले हैं और ये हमारा टॉपिक थ्री चल रहा है। उसमें सब टॉपिक जो है आंतरिक सुरक्षा चुनौतियों में मीडिया और सामाजिक नेटवर्किंग साइट की क्या भूमिका है। यहाँ से भी अक्सर क्वेश्चन निकल आते हैं। पहले किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए वो हम देखने वाले हैं। ये हमारा सिलेबस है कि आंतरिक सुरक्षा चुनौतियों में मीडिया और सामाजिक नेटवर्किंग साइट की क्या भूमिका है। ठीक है, क्वेश्चन कैसे आए, जैसे आप यहाँ देखोगे कि डिजिटल मीडिया के माध्यम से धार्मिक मतारोपण का परिणाम भारतीय युवकों का आईएसआईएस में शामिल हो जाना रहा है। ये आईएसआईएस क्या है और इसके क्या लक्ष्य हैं और किस प्रकार ये हमारी आंतरिक सुरक्षा के लिए खतरनाक हो सकता है। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आ चुके हैं, पहले 2015 में आ चुका है और अभी भी समाज के अंदर ऐसी कट्टरपंथी ताकतें देखी जा रही है। डेली आप न्यूज़पेपर में पढ़ते हो, एग्जाम्पल के तौर पे आप बता सकते हो। जैसे इस क्वेश्चन को आपको हैंडल करना हो तो कैसे हैंडल करना चाहिए, ठीक है, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। साथ साथ में आंसर राइटिंग के भी चीज़ें बताता चलता हूँ ताकि आप में से बहुत सारे ऐसे हैं जो आंसर राइटिंग करते हैं उनको लाभ मिलेगा। जैसे यहाँ पे लिखा है डिजिटल मीडिया के माध्यम से धार्मिक मतारोपण का परिणाम भारतीय युवकों का आईएसआईएस में शामिल हो, हो जाना रहा है। ठीक है, तो आप क्या करोगे, इंट्रोडक्शन में क्या बताओगे, डिजिटल मीडिया। थोड़ा सा डिजिटल मीडिया के बारे में ये बता देना कि इसमें क्या क्या शामिल होते हैं, जो भी सोशल नेटवर्क साइट होती है, या ऐसा कर सकते हो कि इंट्रोडक्शन जब लिखते हो शुरू में दो तीन लाइन इंट्रोडक्शन लिखो तो आप इस घटना से संबंधित जुड़ी हुई करंट घटना हो उसको आप बता सकते हो। ठीक है, और बॉडी पार्ट में ध्यान रखना, जैसे मैं क्या करता हूँ, मैं बॉडी पार्ट में जब आंसर लिखता हूँ तो मैं ये ध्यान रखता हूँ कि क्वेश्चन के कितने आयाम है। जैसे इसमें लिखा है कि जैसे इसमें क्या हो रहा है, सोशल मीडिया के माध्यम से भारतीय युवकों का आजकल क्या हो रहा है, आईएसआईएस में शामिल हो जाना रहा है। जो तो इसमें क्या होगा, जो भी एग्जाम्पल आपके पास में होंगे, जो भी आपने देखा सुना, मतलब विशेषकर अच्छा ऐसे एग्जाम्पल नहीं देने जो व्हाट्सअप या इधर उधर चलते रहते हैं, ऐसे एग्जाम्पल नहीं, ऐसे एग्जाम्पल जो न्यूज़ में रहते हैं, ऑथेंटिक न्यूज़ के साथ में रहते हैं, या आपने किताबों में पढ़ा, कोई मैगजीन में पढ़ा, ऐसे एग्जाम्पल आपको देने। तो इसमें फिर सेकंड पार्ट क्या है, ये तो पहला पार्ट हो गया। सेकंड पार्ट आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताना है कि ये क्या है। ठीक है, कहाँ पे आप जानते हो कि ईरान इराक उस तरफ एरिया में, सीरिया में, विशेषकर इराक और सीरिया में ऐसी ताकतें ज़्यादा है, उसके बारे में थोड़ी सी बता सकते हो। इनका लक्ष्य क्या है थोड़ा सा बता सकते हो कि ये किस प्रकार एक इस्लामिक कट्टरवाद आधारित एक समाज बनाना चाहते हैं, उसके बारे में आप बता सकते हो। ठीक है, और इसके अलावा हमारी आंतरिक सुरक्षा के लिए किस प्रकार खतरना खतरा हो सकता है या खतरनाक हो सकते हैं, तो ये तीसरा पॉइंट है इसका, मतलब बॉडी पार्ट के अंदर तीसरा पॉइंट आपका ये है। ठीक है, तो तीन आयाम बॉडी पार्ट में देखने को मिल रहे हैं, और बॉडी पार्ट में एक आयाम और हो सकता है कि समाधान क्या हो सकता है। जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो आप समाधान अपनी तरफ से बताने की कोशिश करो।
तो देखो यार सिंपल सी बात है, डेढ़ सौ से लेकर ढाई सौ वर्ड में आपको ऐसी चीज़ें लिखनी हो तो नॉर्मल आप कीवर्ड से आराम से लिख सकते हो। दो तीन पेज में ये चीज़ें लिखनी होती है, कीवर्ड में लिखनी होती है, ज़्यादा पैराग्राफ फॉर्म में मत लिखना, आसानी से आप क्वेश्चन को हैंडल कर सकते हो। और ये क्वेश्चन तोड़ना मैं सिखा रहा हूँ कि जब भी कोई क्वेश्चन आए तो आप चिंता मत करना इसमें कि क्वेश्चन को तोड़ लेना, कि जैसे यहाँ पे आ रहा है सोशल media के माध्यम से, तो थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन में हमने या तो सोशल media के ये प्रकार थोड़े से ये बता दिए कि सोशल media के माध्यम से आजकल ऐसा क्या हो रहा है, कोई करंट घटना को जोड़ के बताया। जैसे बॉडी पार्ट पे कि क्वेश्चन में क्या डिमांड है, बॉडी पार्ट के जो भी डिमांड है उसको हेडिंग बनाया और उसके अंदर सब सब पॉइंट लिख के हमने उसको एग्जाम्पल के साथ में लिखना शुरू कर दिया, तो ऐसा कर सकते हो। और लास्ट में जैसे क्या होगा, थोड़ा सा समाधान बता के थोड़ा सा दो तीन लाइन में निष्कर्ष के साथ इसको एंड कर दो कि किस प्रकार ये ताकतें जो होती है हमारी आंतरिक सुरक्षा, राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा है, यदि इनको हमने नियंत्रण नहीं किया, यदि समय पर इनका प्रबंधन नहीं किया या नियंत्रण नहीं किया तो कहीं ना कहीं हमारी सुरक्षा अखंडता आदि के लिए खतरा बन सकती है। तो ऐसा निष्कर्ष हमने समाप्त कर दिया, ऐसा लिख सकते हो। आगे क्या है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, ये पुराना आया हुआ है, ऐसे क्वेश्चन तो आजकल नहीं आते क्योंकि उस समय तो नया सिलेबस जुड़ा था। आजकल क्वेश्चन आएंगे थोड़े से स्टैटिक प्लस करंट अफेयर को जोड़ के। ज़्यादातर Mains के एग्जाम में देखा गया है कि करंट अफेयर के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, विशेषकर आपका पेपर टू है और पेपर थ्री है Mains का। इसके अंदर यदि आप न्यूज़पेपर वगैरह, मैगजीन वगैरह नहीं पढ़ते हो, डिबेट वगैरह नहीं सुनते हो तो आपके मार्क्स नहीं आएंगे अच्छे, क्योंकि स्टैटिक पार्ट से कितने क्वेश्चन आएंगे। जैसे आप लक्ष्मीकांत पढ़ लोगे तो Mains के क्वेश्चन सोल्व थोड़ी कर पाओगे, Mains के क्वेश्चन आएंगे स्टैटिक प्लस करंट अफेयर को जोड़ के आएंगे, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। इसके अलावा जैसे सोशल नेटवर्किंग नेटवर्किंग Sites क्या होती है, ठीक है, और इनसे किस प्रकार सुरक्षा उलझने प्रस्तुत होती है। तो सिंपल सा ये है कि सोशल नेटवर्क साइट है, इंट्रोडक्शन में ये बता दिया कि सोशल networking Sites क्या होती है, इसके एग्जाम्पल बता दिए। और बॉडी पार्ट में क्या होगा, सीधी सी बात है कि इसमें क्वेश्चन आया कि इनसे किस प्रकार सुरक्षा की उलझने प्रस्तुत होती है, तो जो भी आयाम है इसके सुरक्षा के किस प्रकार खतरा हो सकता है, उन खतरों को आपने बताया, फिर समाधान बताया और निष्कर्ष लिख दिया। ये सिंपल फ्लैट वाला क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चन आजकल नहीं आते हैं, थोड़े घुमा के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। तो चलते हैं हमारे टॉपिक पे। सबसे पहले क्या है, media. आपको जाना है media क्या है। तो media क्या है, एक संचार का माध्यम है जो क्या करता है, हमें जानकारी, सूचना, मनोरंजन, शिक्षा आदि के संदेश देता है। मतलब media के माध्यम से बहुत सारी चीज़ें होती है। शॉर्ट में लिखा है यहाँ पे, कोई परिभाषा कोई पूछने वाला है नहीं आपसे, लेकिन जानना जरूरी कि media क्या होता है। तो media ये होता है कि media क्या होता है कि संचार का माध्यम है, मुख्य रूप से क्या है, संचार का माध्यम है जो हमें समय पे जानकारी, सूचनाएं आदि देता है, ठीक है। इसमें आप पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, ये समझने वाले पे भी डिपेंड कर सकती है कि उसका विवेक बुद्धि कैसे इस्तेमाल करता है या वो अंधविश्वास करता है। तो ये चीज़ें क्या है, आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। मास media क्या है, मास media का मतलब है ऐसे संचार उपकरण जिनका उपयोग विभिन्न भाषाओं में बड़ी संख्या में दर्शकों के साथ संवाद व वार्ता के लिए किया जाता है। तो आजकल मास media ये टर्म चर्चा में रहती है, तो आपको ये पता होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा media का यदि हम वर्गीकरण करें, छोटे मोटे रूप में देखें, ठीक है, वर्गीकरण करें तो सबसे पहले हम नॉर्मल हम देखते हैं कि पहले क्या था, प्रिंट media ज़्यादा था। जैसे विशेषकर हमारे आज भी प्रिंट media काफ़ी है, समाचार पत्र, पत्रिकाएं, मैगजीन जो है ये आती है प्रिंट media में। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक media, इलेक्ट्रॉनिक media मतलब क्या है, जैसे टीवी पर टीवी पर आप समाचार देखते हो, रेडियो है, वेबसाइट है, ऐप है, सोशल networking Sites है, आजकल ये काफ़ी प्रचलित है। और इसके अलावा आधुनिक युगीन media देखें तो इसमें ज़्यादातर आपको क्या मिलेगा, मोबाइल, कंप्यूटर, इंटरनेट, इलेक्ट्रॉनिक पुस्तकें आदि देखने को मिलेगी, ई बुक देखने को मिलेगी। तो ऐसे मुद्दे इसमें आते हैं। ये कोई नहीं पूछने वाला, लेकिन बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपके पास थोड़ी सी होनी चाहिए ताकि लिखते समय कुछ आप पॉइंट को सही से इस्तेमाल कर पाओ, ये आपको ध्यान में रखना है। बाकी ऐसे क्वेश्चन नहीं आते भाई मीडिया कितने प्रकार का होता है, क्या होता है, ऐसे क्वेश्चन नहीं आएंगे। क्वेश्चन आपने देखे हैं लगातार UPSC के एग्जाम में, ये तो फ़ायदा आपको कि जो क्वेश्चन आएंगे वो आपकी थोड़ी सी तार्किक अभिव्यक्ति को देखने वाले हैं, उसका ध्यान रखना है। ठीक है, अब हम देखते हैं भारत में मीडिया की भूमिका। हमारे सिलेबस में इसमें क्या दो है, एक तो मीडिया और एक सोशल मीडिया। तो इनका कुल मिलाकर सिलेबस में हमें यही ध्यान रखना है कि इंटरनल सिक्योरिटी में इनका मतलब क्या पॉजिटिव और नेगेटिव रोल होता है, उसको देखना है इसमें। ठीक है, तो मीडिया का रोल क्या है, सूचना और अभिव्यक्ति का एक साधन है। ठीक है, जिसमें विचार, मत, दर्शन आदि मतलब प्रस्तुत किए जाते हैं। इसके अलावा लोकतंत्र और राष्ट्रीय हितों की रक्षा, मीडिया के माध्यम से लोकतंत्र और राष्ट्रीय हितों की रक्षा होती है। जैसे आप जानते हो कि लोकतंत्र के अंदर जो भी मुद्दे आते हैं, किस प्रकार इनको मीडिया उठाता है और किस प्रकार अपना एक राष्ट्र धर्म निभाता है। तो इसमें इसमें भी पॉजिटिव नेगेटिव दोनों चीज़ें होती है, लेकिन अभी हम बता रहे हैं कि भूमिका क्या है, पॉजिटिव भूमिका को हम देख रहे हैं। इसके अलावा जैसे नागरिकों को जिम्मेदार व उत्तरदायी बनाना, सही बात है कि नागरिकों को कहीं ना कहीं जो भी समस्या आती है, जो भी मुद्दे आते हैं, नागरिकों को उसके क्या कहते हैं नॉलेज एक तरह से या सूचना उन तक पहुंचाई जाती है, जिसके कारण नागरिक जिम्मेदार बनते हैं और उत्तरदायी बनते हैं। ठीक है, इसके अलावा प्रशासन में जवाबदेहता और पारदर्शिता सुनिश्चित करना, भ्रष्टाचार की जो भी समस्या आती है किस प्रकार मीडिया में उठाई जाती है, किस प्रकार प्रिंट मीडिया में, न्यूज़पेपर में आज देख आजकल आप देखते हो कितने ऐसे भ्रष्टाचार के केस आते हैं, उससे भी कहीं ना कहीं प्रशासन पर दबाव बनता है और जवाबदेहता और पारदर्शिता सुनिश्चित होती है। इसके अलावा जन सामान्य के मुद्दों को आवाज़ देना, जन जागरूकता, हम जानते हैं कि जो भी हमारे समाज में मुद्दे घटते हैं, चाहे कोई भी जैसे अपराध के मुद्दे होते हैं, हिंसा के होते हैं या सांप्रदायिकता के होते हैं, जो भी मुद्दे आते हैं, इनको किस प्रकार मीडिया के द्वारा उठाया जाता है, ये भी प्रमुख रूप से इसमें देखने को मिलता है। ठीक है, इसके अलावा जन सामान्य के मुद्दों को आवाज़ देना, ये हमने देख लिया। लोकतंत्र के आप जानते हो कि मीडिया क्या है, लोकतंत्र का एक चौथा स्तंभ है, इसलिए मीडिया की बहुत बड़ी भूमिका हो जाती है यहाँ पे कि जिस प्रकार हमारी संसद काम करती है, न्यायपालिका काम करती है, कार्यपालिका काम करती है, उसी तरह लोकतंत्र में मीडिया की एक बड़ी भूमिका रहती है, इसलिए मीडिया को थोड़ा संवेदनशील होना पड़ता है। बहुत सारे नेगेटिव एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं, लेकिन मीडिया का एक बड़ा रोल होता है। इसके अलावा परिवर्तन में भूमिका, जैसे हमारे परिवर्तन हर दृष्टिकोण से, चाहे सामाजिक हो, राजनीतिक हो, सांस्कृतिक हो, आप देख देख रहे हो आजकल है ना किस प्रकार जैसे परिवर्तन में मीडिया की भूमिका हो सकती है। जैसे आप विशेष क्रम देखते हैं कि किस प्रकार जो मीडिया है वो हमारे समाज के मुद्दों को दिखाता है, या हम कह सकते हैं जैसे एग्जाम्पल के तौर पर देखें, जैसे सरकारी योजनाएं होती हैं, किस प्रकार मीडिया उनको आम जन तक पहुंचाता है, जागरूकता फैलाता है, तो कहीं ना कहीं परिवर्तन जो भी डेवलपमेंट होगा उसमें मीडिया का एक बड़ा रोल होता है। ठीक है, इसके अलावा राष्ट्र निर्माण में भूमिका, राष्ट्र निर्माण में भूमिका कैसे, मीडिया के माध्यम से ज्ञान कौशल, विज्ञान प्रौद्योगिकी का बढ़ावा। वैश्वीकरण के दौर में आज हम देख रहे हैं कि राष्ट्र के जो मुद्दे हैं उनको वैश्विक पटल पर रखने का काम किया जाता है। तो ये तो ऐसे कीवर्ड थे जो काम आ सकते हैं आपके एग्जाम में, ठीक है, इनको आप बता सकते हो।
आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा राष्ट्रीय सुरक्षा और मीडिया, हमारा टॉपिक क्या है, ज़्यादातर इंटरनल सिक्योरिटी में हमें कोशिश यही करनी है कि राष्ट्रीय सुरक्षा इन मुद्दों पर ज़्यादा बात करनी है, ठीक है। राष्ट्रीय सुरक्षा और मीडिया, तो इसमें हम देखते हैं विशेषकर जैसे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, तो इसमें सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, लोक सेवा प्रदाता के रूप में अपने कर्तव्यों का परित्याग और सनसनी खेज समाचारों को वरीयता। आजकल हम देख रहे हैं कि जैसे मीडिया की भूमिका मैंने अभी देखी कि लोकतंत्र का किस प्रकार एक चौथा स्तंभ है, चतुर्थ स्तंभ है, लेकिन नेगेटिव दृष्टिकोण से हम देखें तो किस प्रकार मीडिया मतलब अपनी टीआरपी के लिए या अपने आप की जो हित है उनको आगे बढ़ाने के लिए मीडिया क्या करती है, अपने लोग जो लोक सेवा के मुद्दे हैं उनको कम करके क्या करती है, जो सनसनीखेज वाले मामले होते हैं समाचारों को ज़्यादा वरीयता देता है। ये सभी न्यूज़पेपर में, न्यूज़ चैनल में देखा जाता है। जैसे आजकल तो ये होगा कि जो यदि मतलब ऐसा व्यक्ति है जो अपनी विवेक बुद्धि का इस्तेमाल करता है वो तो इन चीज़ों से दूर ही रहता है, क्योंकि सोशल विशेषकर न्यूज़ चैनल में हमने देखते हैं, डिबेट में देखते हैं कि कैसे मतलब कितनी अलग मुद्दों पे बहस होती है, अलग ही मुद्दे चल रहे हैं वहाँ पे। तो जैसे आप जैसे पढ़ा लिखा व्यक्ति तो देखता नहीं होगा शायद उनको। अच्छे डिबेट के मुद्दे जैसे हम कभी कभी हम देखते हैं, जैसे कुछ अच्छे चैनल जैसे संसद टीवी है, वहाँ पर आपको अच्छे मुद्दे देखने को मिलेंगे। बाकी तो जितने भी न्यूज़ चैनल हैं उन पे सब पे आप जानते हो क्या हो रहा है। तो ये चीज़ें कितना नेगेटिव, जब हम खुद इतना फील करते हैं तो ये चीज़ें आप प्रैक्टिकल रूप से एग्जाम में बता सकते हो, ठीक है। आगे जैसे भारतीय मीडिया है तो राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दों के प्रति असंवेदनशील होता है। जैसे छब्बीस ग्यारह के मुद्दों में लाइव रिपोर्टिंग का मामला देखा गया था, उसमें कितना हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा बन गया था। लेकिन अभी भी मतलब ये मुद्दे अभी भी काफ़ी रहते हैं, लेकिन हालांकि इन पर काफ़ी कानून बन गया है तो ऐसा लाइव रिपोर्टिंग तो नहीं होती, लेकिन फिर भी जो भी मुद्दे होते हैं आपने देखा होगा किस प्रकार मीडिया वाले जाकर इधर उधर जो भी राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे होते हैं उसमें अपना सही से मतलब उनको प्रेजेंट नहीं करते हैं। ये आपको देखना, जैसे अभी हाल ही में जैसे उदयपुर घटना हुई या और भी देश में कई जगह ऐसी घटना हुई, उनको कैसे प्रेजेंट किया गया। पॉइंट है कि राष्ट्रीय सुरक्षा संबंधी मुद्दों की जब टीवी की चर्चा, टीवी पर चर्चा आप देखते हो तो उसमें देखना कि किस प्रकार टीवी जो एंकर होते हैं उनके पास ऐसी रणनीतिक या राजनीतिक परिपक्वता नहीं होती कि इन मुद्दों को सही से वो हैंडल कर पाएँ, तो उसके कारण भी गड़बड़ियाँ होती हैं। इसके अलावा मीडिया द्वारा राष्ट्रीय सुरक्षा की गोपनीय सूचनाओं को भी कई बार प्रकाशन कर दिया जाता है। फेक न्यूज़ और पेड न्यूज़ के बारे में तो आप जानते हो, बहुत ज़्यादा बड़े स्तर पर इनको इनका प्रकाशन होता है, तो इनमें भी समस्याएँ देखने को मिलती है। ये वर्ड ऐसे हैं जिनको ज़्यादा समझाने की आवश्यकता नहीं है, आप एकदम सिंपल नोट्स पढ़ के भी इन चीज़ों को समझ सकते हो। सांप्रदायिक तनाव को भड़काने में मुद्दों का प्रसारण काफ़ी देखने को मिलता है। जैसे हाल ही में उदयपुर और अमरावती की जो घटनाएं घटी हैं उनके अंदर आप मीडिया न्यूज़ चैनल को देखना उनकी खबरें किस प्रकार आती है, ठीक है। इसके अलावा उपाय क्या है, इन खतरों से निपटने के उपाय क्या हो सकते हैं? तो एक तो ये होता है कि रिपोर्टिंग में परिशुद्धता, इसका ध्यान रखा जाना चाहिए कि जो भी रिपोर्टिंग होती है उनमें थोड़ा चीज़ों को ध्यान रखें, कौन सी चीज़ों को, जैसे मीडिया को हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि अपना उत्तरदायित्व है, जो भी मुद्दे पारदर्शिता के पारदर्शिता तरीके से होना चाहिए या न्यूट्रल होकर काम करना चाहिए। इसके अलावा तटस्थता, निष्पक्षता, वस्तुनिष्ठता का किसी भी मामले में पक्षपातपूर्ण रवैया नहीं रखा जाना चाहिए। मतलब एक एक तटस्थ वाली डिबेट होनी चाहिए, जो भी न्यूज आती है उनको मतलब सही से उसका आंकलन करके उसके बाद में प्रेजेंट किया जाना चाहिए। इसके अलावा अपराध व हिंसा का जो महिमा मंडन होता है वो नहीं होना चाहिए। जैसे उदयपुर घटना या जो भी घटना घटी है, ऐसी आपराधिक घटना घटती है, उसको बहुत अलग ही एंगल से दिखाया जाता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके अलावा निजता का सम्मान होना चाहिए। राष्ट्रीय सुरक्षा के जो संवेदनशील मुद्दे हैं उनको सही से उनके प्रति दृष्टिकोण होना चाहिए। जैसे राष्ट्रीय सुरक्षा संबंधी मुद्दों पर चर्चा के समय ये अनिवार्य रूप से भारत सरकार की विशिष्ट और शब्दावली, मानचित्र आदि का उपयोग करें। मतलब जैसे ऐसे इन मुद्दों पर डिबेट चल रही है तो हमारी विदेश नीति क्या है, सरकार का क्या क्या पॉलिसी होती है उन मुद्दों के प्रति, तो इन इनके प्रति मीडिया की भी ऐसी रणनीति होनी चाहिए। इसके अलावा अलगाववादी वो कट्टरपंथी ताकतों को ज़्यादा महत्व न दें। जो भी घटना घट रही तो उसको अलग एंगल से नहीं दिखाएं, मतलब मुद्दा और ही अपराध वाला मामला होता है उसको अलग ही एंगल से बताया जाता है, तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके अलावा अंधविश्वास को बढ़ावा ना दें। स्टिंग ऑपरेशन के बारे में आप कई बार जानते हो कि ऐसे ही मतलब मीडिया एक अलग ही एंगल पे चला जाता है। स्टिंग ऑपरेशन के बारे में आप जानते हो ना, कई बार मीडिया मतलब खोजी किसी के पीछे पड़ के मतलब सूचनाएं जुटाता है, तो उसके दौरान कई सारी ऐसी घटनाएं सामने आती है। तो ये जो विकल्प होता है वो लास्ट में ही अपनाना चाहिए, ठीक है, अपना सकते हैं लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखा जाना चाहिए। इसमें बहुत सारे मुद्दे शामिल होते हैं, निजता का भी मुद्दा होता है। इसके अलावा संस्थागत ढांचा मजबूत करना, हमें जैसे हमारा जो संस्थागत ढांचा है वो भी मजबूत करना बहुत ज़रूरी है। जैसे जो हमारे कानून है उनके बारे में हम थोड़ा जान सकते हैं, बता सकते हैं। जैसे भारतीय प्रेस परिषद को मजबूत करने का अधिकार हमें देना चाहिए। इसके अलावा ये कीवर्ड आपके पास होंगे ना तो आपका काम बन जाएगा। न्यूज़ ब्रॉडकास्टर जो एसोसिएशन को वैधानिक दर्जा दिया जाना चाहिए। जैसे न्यूज़ ब्रॉडकास्टर एसोसिएशन क्या है, अभी जो है वर्तमान में निजी सेक्टर में ज़्यादातर काम कर रहा है, तो इसमें क्या होता है निजी टीवी और समाचार आदि इसमें शामिल होते हैं। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको एक बड़ी बड़ी एक वैधानिक दर्जा देके एक संगठन बना सकते हैं, एक ठीक है संस्था का रूप दे सकते हैं। इसके अलावा मीडिया नैतिकता के सिद्धांतों का पालन होना चाहिए। जैसे मीडिया नैतिकता का काफ़ी मामला चलता है, हो सकता है ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि मीडिया एथिक्स के बारे में, एथिक्स के पेपर में आपको देखने को मिलता है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। तो वहाँ पे मीडिया की जिम्मेदारी बनती है कि हमेशा सत्य, सटीकता, पारदर्शिता, निष्पक्षता, तटस्थता आदि जो मूल्य हैं इनको इनको मतलब सही से अपनाएं। इसके अलावा मीडिया ट्रायल पर रोक होनी चाहिए। जैसे आप जानते हो कई बार कोर्ट में कोई केस चल रहा होता है, मीडिया अपना ट्रायल अलग ही चला रहा होता है, अलग ही <laughs> सबूत पेश कर रहा है, ये पैरेलल जस्टिस की बात करता है, तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके अलावा जो कानून और विनियम है और प्रतिबंध है वो भी हमारे मजबूत होने चाहिए। ये भी एक समाधान का तरीका है कि जैसे कौन से कानून विनियम है इस बारे में आपको जानने की आवश्यकता है। जैसे वाक और अभिव्यक्ति की आज़ादी आप जानते हो आर्टिकल 19 में, इसी के अंदर प्रेस की स्वतंत्रता है, लेकिन इस पर क्या किए युक्तियुक्त प्रतिबंध लगाए गए, तो उनको ध्यान रखा जाना चाहिए। मतलब कौन से नियम और कानून है जो इस दृष्टिकोण से काम करते हैं आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा 1978 का प्रेस अधिनियम एक्ट है जो प्रेस को नियंत्रण करता है, 1980 का राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम है जो गोपनीयता की बात करता है। ये सिंपल कानून है जो आप थोड़ा सा देख लेना। एग्जाम में इतना स्कोप नहीं होता कि आप इसी पर एक पैराग्राफ लिखते हो, इतना ही होता है कीवर्ड के अंदर लिख के आपने थोड़ा सा इसमें एग्जाम्पल देके बता दिया, इतना टाइम होता है। जैसे नागरिक सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ अड़सठ है, इसके तहत ध्यान रखा जाना चाहिए कि किस प्रकार मीडिया मतलब जो नागरिकों के अधिकार है या जो उनके जो उनकी निजता है उनका उल्लंघन ना करें। इसके अलावा कुछ कोड भी होते हैं, जैसे द ब्रॉडकास्टिंग कोड है 1962 है, इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन 2008 के द्वारा ये बनाया गया था कि छब्बीस ग्यारह हमलों के बाद में लाइव प्रसारण पर रोक लगा दी गई है। प्रसारण सामग्री की सेंसरशिप पर सुप्रीम कोर्ट की कई बार टिप्पणी आती है, कई केस ऐसे आते हैं, मुद्दे आते हैं, उनको आप बता सकते हो। इसके बाद में आते हैं सोशल मीडिया। सोशल मीडिया क्या है, ऐसे क्वेश्चन आए हैं सोशल मीडिया वाले, एक दो क्वेश्चन आते हैं तो आपको जानकारी होनी चाहिए। तो सोशल मीडिया क्या है, ये भी एक क्या है, एक संचार का चैनल है जो दर्शकों को सूचना व जानकारी उपलब्ध कराता है। ये एक एक तरफा माध्यम है, ठीक है। विशेषकर सोशल मीडिया में कई बार ये होता है कि एक तरफा ही माध्यम होता है, लेकिन ज़्यादातर जो फिर बाद में हम सोशल नेटवर्क पढ़ेंगे, जैसे सोशल नेटवर्क है तो समान विचारधारा के लोगों, समूह या कम्युनिटी के मध्य जुड़ाव के कार्यों को सुविधाजनक बनाते हैं। वैसे कई बार ये मान लेते हैं कि सोशल मीडिया और सोशल नेटवर्क एक ही पार्ट है, लेकिन थोड़े से अलग दृष्टिकोण से देखें तो अलग अलग पार्ट होते हैं। कि सोशल मीडिया क्या हो गया, सोशल मीडिया एक तरह से हम कह सकते हैं एक संचार चैनल, मतलब एक तरफा इसमें चैनल में होता है। जैसे आपके पास सोशल मीडिया पर कोई सूचना आती है तो एक तरफा आती है कई बार। जैसे कई दृष्टिकोण से हम देख सकते हैं, जैसे यूट्यूब के अंदर कोई वीडियो बनाता है तो वो तो कोई सूचना आपके साथ साझा करता है, तो उसमें आम जन की भागीदारी नहीं होती, वो एक तरफा होता है कि जैसे मैंने वीडियो बनाया आपके लिए और तो वो एक तरफा होता है, एक, एक तरफा होता है। तो आप इनको देख सकते हो, सोशल मीडिया का एक पार्ट होता है, ठीक है। इसके अलावा जैसे सोशल नेटवर्क में क्या होता है, समान विचारधारा के लोगों, समूह या कम्युनिटी के मध्य जुड़ाव के कार्यों को सुविधाजनक बनाते हैं। इसमें ज़्यादातर फिर वो आपके जितने भी ग्रुप्स है, व्हाट्सअप ग्रुप है, टेलीग्राम है, ये आ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा सोशल मीडिया के प्रकार क्या हो सकते हैं, सोशल मीडिया के कई प्रकार हो सकते हैं, ठीक है। अभी हम पढ़ रहे थे सोशल नेटवर्क, जैसे सोशल मीडिया में ही क्या आएगा, सोशल नेटवर्क आएगा जिसमें फेसबुक वगैरह ये आएंगे। इसके अलावा कुछ कंटेंट कम्युनिटीज होती हैं, जैसे यूट्यूब क्या आता है, यूट्यूब भी एक सोशल मीडिया का प्रकार है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, कंटेंट कम्युनिटीज आती है, जैसे यूट्यूब आ गया, टेलीग्राम आ गया। इसके अलावा ब्लॉग, ब्लॉग क्या होता है, जैसे इंटरनेट पर लिखने लिखते हैं, बहुत सारे ऐसे लेखक हैं, कई बार वेबसाइट भी होती है, वेबसाइट को भी हम ब्लॉग मान सकते हैं, ठीक है। माइक्रो ब्लॉगिंग होते हैं, जैसे ट्विटर होता है जिस पे आप सोशल मीडिया पे अपनी बात रख सकते हो, जैसे विकीपीडिया नॉलेज का है, ठीक है। इसके अलावा कुछ फॉर्म और संगठन या ग्रुप बने होते हैं, कुछ ग्रुप ऐसे बने होते हैं जो जहाँ पर आपस में कनेक्टेड रहते हैं। तो सोशल मीडिया के बहुत सारे प्रकार हो गए, ठीक है। और सोशल नेटवर्क थोड़ा सा अलग होता है और सोशल मीडिया थोड़ा सा अलग है। ये परिभाषा आप थोड़ा सा समझ लोगे तो आपका काम बन जाएगा, क्योंकि कई बार एक ही मान लेते हैं, ठीक है। इनको आपको ध्यान में रखना जाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय सुरक्षा और सोशल मीडिया, ये ध्यान रखना है कि राष्ट्रीय सुरक्षा और सोशल मीडिया क्या है। तो इसमें जैसे हम ये देखेंगे कि इसमें सकारात्मक उपयोग क्या हो सकता है, सोशल मीडिया के सकारात्मक उपयोग क्या है, तो ये बहुत सारे उपयोग है। आप जितना सोचो कि बहुत सारे एग्जाम्पल है, मैं फास्ट पढ़ देता हूँ यहाँ पे कि संपूर्ण विश्व एक गाँव के रूप में, आज जानते हो कि सूचना कितनी आसानी से एक दूसरे के हाथ में आती है। सामाजिक जागरूकता, सरकारी योजना नीतियों का आम जन तक पहुंच सोशल मीडिया के माध्यम से आराम से होता है। बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं, ठीक है। संचार का सबसे सस्ता और तीव्र रूप है। सामाजिक सक्रियता, ये पॉइंट ऐसे जिस जिनको एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं है। सामाजिक सक्रियता, भ्रष्टाचार, यौन उत्पीड़न के खिलाफ आंदोलन आंदोलन में जैसे देखा गया था निर्भया केस में सोशल मीडिया की बड़ी भूमिका देखी थी। भ्रष्टाचार के मामलों में आपने देखा 2011 में अन्ना हजारे और केजरीवाल के जो आंदोलन थे, कितनी बड़ी भूमिका रही थी, ठीक है। इसके अलावा शिक्षा, कौशल व रोजगार का माध्यम, जैसे यूट्यूब इतनी बड़ी भूमिका निभाता है। मैं मानता हूँ कि जब से यूट्यूब पे काम करना शुरू किया है तो मतलब इस इसको मुद्दे को और ज़्यादा समझ रहा हूँ और ज़्यादा गहराई से जान रहा हूँ। तो बड़ा रोल है यार शिक्षा, कौशल और देश की जीडीपी में, देश की जीडीपी में यूट्यूब का बड़ा रोल है। मतलब लगभग अड़सठ सौ करोड़ रुपए की ये इंडस्ट्री है, साल में देश की जीडीपी में योगदान देती है यूट्यूब।
तो कितना बड़ा यार, मतलब हर हर महीने कितना रेमिटेंस बाहर से आता है, देश की इकोनॉमी को मजबूत बनाता है। ना केवल यूट्यूब, बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म है जो इसमें सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म जो योगदान देते हैं। इसके अलावा महिला सशक्तिकरण और आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देता है, ई गवर्नेंस है, सुशासन को बढ़ावा देंगे, बहुत सारे टूल आ जाएंगे ई गवर्नेंस के, ठीक है। सहभागितापूर्ण लोकतंत्र है, बड़े मीडिया घरानों की टूटता एक अधिकार है। यूट्यूब आने के बाद में आपने देखा ना कितना मतलब आज आम आदमी हीरो बन गया है, तो ये बहुत अच्छा लगता है कि सभी को अपॉर्चुनिटी मिल रही है आगे बढ़ने की। इसके अलावा सुरक्षा दृष्टिकोण, महाराष्ट्र जैसे पुलिस द्वारा क्या किया था, सोशल मीडिया लैब्स का प्रोजेक्ट बनाया गया। ये सोशल मीडिया लैब्स क्या होते हैं, ये जब एक लैब बनाते हैं तो उसमें क्या करते हैं, जो भी डाटा होते हैं, जो भी मैसेज भेजे जाते हैं, उन पर निगरानी रखी जाती है, कहीं अफवाह या कोई दंगे भड़काने का काम तो नहीं हो रहा, तो इन इन डाटा का एनालिसिस किया जाता है यहाँ पे। और इसके अलावा इसमें बहुत सारी चीज़ें शामिल होती है, निगरानी तंत्र मजबूत किया जाता है। इसके अलावा नकारात्मक उपयोग बहुत ज़्यादा है, तो ये हमारा क्वेश्चन बनता है कि सोशल मीडिया किस प्रकार हमारी इंटरनल सिक्योरिटी के लिए खतरा बन सकता है। जैसे हमने देखा कि स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर क्या करते हैं, सोशल मीडिया के माध्यम से आतंकवाद, कट्टरपंथियों आदि के द्वारा इंटरनेट के माध्यम से सुरक्षा को खतरा पहुंचाते हैं। जैसे I S I S द्वारा अपनी विचारधारा का प्रसार कर युवाओं को अपनी विचारधारा में शामिल करना या अपने कैडर बनाना, फिर जो भी आतंकी घटनाएं होती है उनको अंजाम देना। विरोध प्रदर्शन में क्रांति इसके संभव हो सकती है। अफवाह फैलाना, जैसे ये तो सबसे खतरनाक चीज़ है कि आजकल व्हाट्सअप के माध्यम से मतलब <laughs> जो मैसेज भेजे जाते हैं, जो भी सूचना भेजी जाती है, उनकी सच्चाई अलग ही होती है, जो काम करती है दंगे भड़काने, भीड़ हिंसा, सांप्रदायिकता को बढ़ाने में योगदान देती है। इसके अलावा social media, cyber crime, hacking और फिशिंग निजता कारण ये मुद्दे इसमें शामिल होते हैं। वित्तीय धोखाधड़ी आजकल सोशल मीडिया के माध्यम से बहुत ज़्यादा होती है, ये भी हमारे लिए खतरा है। इसके अलावा साइबर वार का मुद्दा हमेशा छाया रहता है कि किस प्रकार साइबर वार तो बड़ा हो सकता है कि सोशल मीडिया या बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म इंटरनेट के माध्यम से है ना, जिनके माध्यम से ऐसा हो सकता है कि हमारी गोपनीय सूचनाओं को भी इधर उधर फैलाया जा सकता है। अपराध को बढ़ावा, जैसे आजकल सोशल मीडिया के माध्यम से ये लिंक बहुत ज़्यादा करते हैं, जैसे गेम जैसे गेम खेल रहे हैं आपस में, ये अपना एक गेम चैनल बना लेते हैं, उसके अंदर पता नहीं चलता कौन सी डील हो रही है, हथियार, मानव तस्करी, मनी लॉन्ड्रिंग, क्रिप्टो करेंसी के माध्यम से भुगतान भी कर देते हैं। तो ऐसे बहुत सारे मुद्दे हैं जो इसमें शामिल होते हैं। इसके अलावा समाधान में क्या है, समाधान में आपको समाधान के जब क्वेश्चन आ जाए पॉइंट तो आपको दो चार पॉइंट तो पता होना चाहिए। जैसे आपको I T act दो हज़ार पता होना चाहिए जिसमें इसके बारे में बात की गई है, लोक व्यवस्था, रक्षा, सुरक्षा, भारत की संप्रभुता, अखंडता आदि के तहत कार्रवाई की बात की गई है। सूचना प्रौद्योगिकी, इसमें थोड़ा सुधार किया गया था नियम में दो हज़ार अठारह में, वो मुद्दे शामिल होंगे। इसके अलावा ई निगरानी परियोजनाएं होती है, जैसे नेट ग्रिड है, सेंट्रल मॉनिटरिंग सिस्टम है, ये चीज़ें पता होनी चाहिए दो चार, नहीं तो क्या लिख पाओगे, तुक्केबाजी करोगे तो क्या करोगे फिर। इसके अलावा जो भी हमारी एजेंसी है उनको आपस में जोड़कर सशक्त बनाने का कार्य होना चाहिए। साइबर विशेषज्ञ संबंधी मानव संसाधन का विकास होना चाहिए। इसके अलावा एक और नेत्र नेटवर्क ट्रैफिकिंग एनालिसिस होता है, इसमें ये एक सॉफ्टवेयर है जो कि डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया था। इसमें जो भी सूचना आती है, जैसे अभी जो भी मतलब ऐसे मैसेज आते हैं कई बार है ना, जो राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा हो सकते हैं, उनका एनालिसिस करके इनकी रिपोर्ट है या सूचना जो है, डाटा किसके दिया जाता है, आई बी और रो को दिया जाता है, ठीक है, हमारी एजेंसी को दिया जाता है। सोशल मीडिया लैब्स अभी जो हमने देखा महाराष्ट्र के अंदर पुलिस का एग्जाम्पल था, किस प्रकार भीड़, हिंसा या मतलब जो भी वो सांप्रदायिकता के जो मैसेज आते हैं उन पर कार्रवाई की जाती है।
इसके अलावा क्राइम और क्रिमिनल ट्रैकिंग नेटवर्क सिस्टम है जो सी सी टी एन एस, इसका भी एक बड़ा काम होता है। तो ये हमने देखा आज का लेसन बहुत ही शॉर्ट एंड स्वीट तरीके से। और ये लेसन ऐसे हैं कि मैं एक बार आपको थोड़ा सा समझा रहा हूँ, बाकी पीडीएफ पढ़ के आप आराम से इनको पढ़ सकते हो बहुत आसानी से। और इतने पता, इतना इतना ही पता होना चाहिए आपको, सिलेबस शॉर्ट एंड स्वीट पता होना चाहिए, आपका काम बन जाएगा। तो मिलते हैं एक और वीडियो में। आपकी जिम्मेदारी यार, लाइक करो, शेयर करो। बहुत बहुत धन्यवाद।